हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे इस YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, क्या आप भी हायर स्टडीज़ करने के लिए scholarship की तलाश में हैं? अगर इसका जवाब हाँ है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ही यूजफुल होने वाली है, क्योंकि हम इस वीडियो में आपको ऐसे ही 4 scholarship के बारे में बताने वाले हैं जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट को ugc के द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रदान की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट आप सबसे ये है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही कंटेंट आप सबके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला जो scholarship है वो है PG scholarship scheme for SC ST student for pursuing professional courses। अर्थात SC and ST category के वैसे स्टूडेंट जो प्रोफेशनल कोर्स से PG कर रहे हैं वे इस स्कीम का लाभ लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ME MTech courses के लिए 7800 रुपये प्रति माह तथा अन्य कोर्सेज के लिए 4500 रुपये प्रति माह स्टूडेंट को मिलता है। टोटल 1000 स्टूडेंट को यह scholarship दी जाती है। अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो इसके लिए 30 नवंबर 2021 है और इसके लिए आप national scholarship portal की जो साइट है scholarship.gov.in पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी जो scholarship है वो है PG scholarship for university rank holders। ये जो स्कीम है वो ग्रेजुएट लेवल में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करने वाले स्टूडेंट के साथ साथ PG courses में पढ़ने वाले छात्रों के लिए भी है। किसी भी यूनिवर्सिटी अर्थात deemed university, private university, autonomous college या PG college के रेगुलर स्टूडेंट फर्स्ट या सेकेंड रैंक प्राप्त करने वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यह जो scholarship है देश भर के 3000 स्टूडेंट को मिलेगी। सेलेक्टेड प्रत्येक छात्र को 3100 रुपये प्रति महीना 2 साल के लिए दिया जाएगा। अप्लाई करने का लास्ट डेट इसके लिए भी 30 नवंबर 2021 है और इसके लिए भी आप national scholarship portal की जो साइट है scholarship.gov.in पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा जो scholarship है वो है ईशान उदय scholarship. आपको बता दें कि ugc की ईशान उदय scholarship भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र के स्टूडेंट के लिए है। यह एक विशेष scholarship स्कीम है। यह स्कीम शैक्षणिक सत्र 2014-15 में ugc ने स्टार्ट किया था। इस क्षेत्र के 10,000 स्टूडेंट को यह scholarship दी जाती है। सामान्य डिग्री कोर्सेज में पढ़ रहे स्टूडेंट को 5400 रुपये प्रति मंथ और तकनीकी, चिकित्सा, पेशेवर, पैरामेडिकल कोर्सेज कर रहे स्टूडेंट को 7800 रुपये पर मंथ scholarship दी जाती है। अप्लाई करने की जो इसकी भी लास्ट डेट है वो है 30 नवंबर और इसके लिए भी आप नेशनल scholarship की जो साइट है scholarship.gov.in पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। चौथा जो scholarship है वो है PG Indira Gandhi scholarship for single girl child. आपको बता दें कि ये जो scholarship स्कीम है जनसंख्या नियंत्रण एवं PG courses में एकल बालिका की शिक्षा का समर्थन करने के लिए शुरू किया गया था। इसमें बिना भाई वाली छात्राएं अर्थात जिनके घर में बस सिंगल एक बहन है वो आवेदन कर सकती है। ऐसे कुल 3000 छात्राओं को यह scholarship दिया जाएगा। इसमें 36,200 रुपये प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है और इसमें भी अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 30 नवंबर 2021 है। और इसके लिए आप national scholarship portal की जो साइट है scholarship.gov.in पर जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।